कैसे हो आप सभी होप आप सभी बढ़िया होंगे और मैं बेखद बढ़िया हूँ हम अभी अभी मंदिर से आए हैं आपने पिछले व्लॉग में देखा होगा गला व्लॉग मैं अभी शूट करें पर आपका स्वागत करना तो ज़रूरी होता है न क्यूंकि यह व्लॉग अल है एक दिन की शादियों के इनके रिवाज बहुत डिफरेंट है हमारे रिवाजों से चल जैसा भी है अबही हम मंदिर से इसलिए जल्दी जल्दी आए हैं आप हो भी कानू को हल्दी लगनी है और बाराथ शाम को आएगी यह चार पाँपजे के करीब और आट-शनो वेलकम टू मैं व्लॉग हम यहां पर पूजा की तयारी और कनू दर बैठी है टाइम से पहुंच गे हम और यहां पर पूजा स्टार्ट होगी थी कनू के ऊपर और ऐसा न कुछ भी नहीं हुआ हल थी कनू कि शायद कल होगी थी मुझे नहीं पता कि क्या कुछ हो रहा था क्योंकि इनके रिवास बहुत डिफ्फरेंट है और यहां कनू के ऊपर पूजन हो रहा था उसके बाद तोरन होना था मामा का स्वागत या फिर मामा को कुछ करना पड़ता है वो सब कुछ जो उनना है ना वहां पर मामा मलब लड़की की शादी में मामा का बहुत बड़ा रोल होता है तो पापा और यहां पर लगे हैं हावन करने पर और मैं इससे पहले बता रही थी कि कनू को आठ बज़े तक ले जाएंगे यह वो सो पर ऐसा कुछ भी नहीं क्योंकि मुझे नहीं पता था बारात ही आठ नौ बज़े के करीब आने हैं और कनू के जो फेरो का टाइम है न वो रात को तीन चार बज़े का है तो बारात अगले सुबह ही जाएगी बसक्राइबाती यहां बनो रहा है आपके देखीजिए आपके पुल कि अरे हैं लो मुझे है तो recuper सक्षर करे बनो मुझे वपके ऑ को यहां रहा का है pista कि इंदे धर यहां को, रहां को शोग çekार दो edat आपके डिएक्वभपी ठीन आपके मुझे अर वो यग्य कंप्लीट होने के बाद अब कनू को त्यार करने पे लगे थे और अभी कनू ना वो सब कुछ पैने की जो उसे मामा के घर से दिया गया होगा जैसी ये सूट वगेरा कोटी सब कुछ ही मामा के घर का पैना जाता है अभी यहां पर तो कन्नू को दिद्धी पहना रहे है अनू दिद्धी ये कन्नू के बड़े वाली दिद्धी है और यहां पे न मम्मी आ गया है जो नत हम ने ली थी ना कन्नू के लिए आपने पिछले व्लोग में देखी थी तो अभी कन्नू को वो पहनानी है और मम्मी देखो इदर कितने कंफिूजे हैं विचारी क्यूंकि हमारे Uhudyδar पर नत का उतना रोल होता नहें हमारे दर कोई कुछippers पहनता नहें तो ममई को पहनानी भी नी आती थी तो ममाने अनुधिद्धी कोई बोली दें के आप पहना वो और यहां पर अनुधिद्धी कन्नो को नत पहना दी थी अब कन्नो को यहाँ पर चुड़ा पहना आए जा रहा है यह भी मामी पहना थे हैं चुड़ा भी मामो के घर सुता है और कन्नो इतनी शरारती पता नहीं क्या शरारत कर रही थी यह और इसने अपना ये वाला हाथ जलाया हुआ था इसलिए इसमें बहुत आराम से करनाना पड़ा था अबी तक कनू के उपर हपन हो रहा था और उसको जो भी मामा की तरफ से कपड़े वगएरा जो कुछ भी होता है, सारी ज्वैलरी वो सब पहनाई और अबी हम लोग जा रहे लंच करने के लिए और मैंना कुछ भी नहीं बोला उस टाइम पर क्योंकि बहुत सारी लोग थे कल शाम को जब हम आये थे ना हमारको ठंड लग रही थी और अब इतनी जादा गर्मी है नहीं है यहाँ पर अज़री इतर है खाना खाने के बाद अब हम जा रहे खे तुम्हें टहलने के लिए देखने के लिए इधर देखो दिदी दिदी भी ऐसे बोल रहे कि अब मैं भी व्लागिंग शुरू करूंगी है ना दिदी देखो अधर तक इधर पे काका पुनु अमन बैठे है आम के पेड के निचे और इधर ना जगा जगा पे आम के और केले के पेड है हमारे तो होते नहीं है हम यहीं आके देख रहे है अधर देखो यह भी आम का पेड है केले के पेड ना इस साइड को है बसलो दो दो। कि दूस पर दो आपने कर दो कि दोरो. जो डेह ला कि दोतो जो बहुतनी। मेरी शकल देखनी होकी तो है अभी तक देख लिये, मेरे सब्सक्राइबर्स ने तो देखो, देखो, देखो तर चल रही है बेदी की तयारी, बेदी बना रहे हैं पे आजी, हमारे स्वागत में ट्राडिशनल गीत गाये जा रही है हां जी ने भी रेदा, जाया मीरा पड़रे समाइ, के तांड वुभ बीना, वुभ लाई वाई, वुभ लाई जिक्ताथ, अजय को ढखिए। और यहां पर जी रिपास ना बहुत ही डिफरेंट हमारी साइड पर यह उता नहीं है यह जो लकडी वाला गेर दिख रहे ना इसको तोरन कहते हैं और जो मामा होता है न वह ऐसे करके पानी गिरा रहे और और ते नीचे पानी पकड़ रहे और वह पानी दे जाके दूलन के प जो लहाँ इसनि है यह पानी सहरा अलाने करने है ना लना नहीं है यह जो एगा वोट वह आयायव यह बहुत फोला है व्युझाता है है यह कासा आंका वीज़ी पानी पर छाण माऑचान पयाज़ी यह बहुत हैं तो आमर्का थाएज गरेंट पज़ी अशों को यह न दू मैं यहीं पर करी हूँ क्योंकि इसका पार्ट टू बनाऊंगी मैं सब्सक्राइब बहुत ज्यादा लंबी हो गया तो अगर आपको मेरे वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना मत भूलना